जब से YouTube ने जो है वो ऑटो जनरेटेड वॉइस को जो है वो YouTube पर अलाउ करना बंद कर दिया है, तब से जो है वो काफ़ी सारे लोग मुझसे क्वेश्चन कर रहे थे कि क्या हम जो है वो अपनी YouTube video की जो वॉइस होती है, क्या हम उसको चेंज कर सकते हैं, क्या हम जो उसकी वॉइस पिच होती है उसको थोड़ा बहुत अप एंड डाउन करके वीडियोस बना सकते हैं। तो इस टॉपिक पर जो है वो मैंने एक प्रॉपर video बनाया था, लेकिन उसके बाद से जो है वो काफ़ी सारे लोग मुझसे ये भी पूछने लगे कि काफ़ी सारे ऐसे वॉइस चेंजर ऐप्स भी आते हैं जिनकी मदद से क्या हम अपनी वॉइस को जो है वो यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, क्या उनकी जो वॉइस है वो मोनेटाइज हो सकेगी या फिर क्या यूट्यूब जो है वो उन वॉइसेस को अलाउ करता है। सो दोस्तों, आज की इस video में आप सभी को जो है वो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ कि यूट्यूब का इस पर जो है वो क्या रूल है। सो दोस्तों, video को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक आपने इस video को लाइक नहीं किया तो जल्दी से video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रिको, आप देख रहे हैं TechRiko. सो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। कुछ लोगों ने जो है मुझसे पूछा कि यूट्यूब पर काफ़ी सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं पुराने जो कि ऑटो जनरेटेड वॉइस का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी जो है वो उनका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज है। और यहाँ पर कुछ चैनल ऐसे भी हैं जिन जो अभी नए नए मोनेटाइजेशन में जा रहे हैं, तब भी उनका जो मोनेटाइजेशन है वो ऑन हो जा रहा है। तो हो सकता है कि कुछ ऐसे पुराने चैनल हों जिनका मोनेटाइजेशन जो है वो अभी भी इनेबल हो, बट यकीन मानिए मुझे डेली कितने मैसेजेस आते हैं जो लोग मुझे मैसेज करते हैं कि हमारा इस रूल की वजह से जो मोनेटाइजेशन है वो डिसेबल हो गया। कुछ लोग कहते हैं मेरा इस रूल की वजह से मोनेटाइजेशन जो है वो डिसेबल हो गया। और इसके साथ ही तो अगर यहाँ पर आप बात करें कि जो नए यूट्यूब चैनल है उनका मोनेटाइजेशन ऑन हो रहा है वो भी ऑटो जनरेटेड वॉइस के साथ, तो यहाँ पर डेली बेसिस पर न जाने मुझे कितने ही यूट्यूब चैनल लिंक्स आते हैं मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे। उनके यूट्यूब चैनल को चेक करता हूँ तो उनकी सभी वीडियोस में जो है वो ऑटो जनरेटेड वॉइस ही होती है और यूट्यूब ने जो है वो उनका मोनेटाइजेशन इनेबल करने से जो है वो उनको मना कर दिया है। सो वही लोग मुझसे पूछते हैं कि भाई अब हम अपना यूट्यूब चैनल जो है वो कैसे मोनेटाइज करें। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपनी ओरिजिनल वॉइस तो अपनी वीडियोस में रखते ही हैं, साथ ही उसको थोड़ा बहुत चेंज भी कर देते हैं। लेकिन कुछ वीडियोस मैंने ऐसी भी देखी हैं जो कि अपनी वॉइस को इतना ज़्यादा चेंज कर देते हैं कि उनकी जो वॉइस है वो क्लियरली समझ में ही नहीं आती कि वो क्या बोल रहे हैं। ये कहना चाहूँगा कि यस, आप जो है वो अपनी ओरिजिनल वॉइस को चेंज करके यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हो, लेकिन अपनी वॉइस को चेंज करते समय आप ये भी ध्यान रखें कि आपकी जो वॉइस है वो एकदम क्लियर समझ में आनी चाहिए। बट आपकी जो वॉइस है, आप जो भी वर्ड्स बोल रहे हैं, जो भी आपके एक्सेंट होते हैं वो एग्जैक्टली लोगों को समझ में आने चाहिए और आपका वर्ड्स जो है वो क्लियरली लोगों को पता चलना चाहिए कि आप किस बारे में बोल रहे हो, क्या बात कर रहे हो। ऐसा ना हो कि आप एडिट करते करते आप अपनी वॉइस को इतना ज़्यादा एडिट कर दें कि आपकी वॉइस जो है वो क्लियर ही ना रहे। तो इस तरह की भी जो वॉइस है वो मोनेटाइजेशन में आपको दिक्कत कर सकती है। हो सकता जो है मैं आप सभी को अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर ले चलता हूँ, वॉइस चेंजर के अंदर मैं आप सभी को ले चल के दिखाता हूँ और वहाँ पर वॉइस भी चेंज करके आप सभी को दिखाता हूँ कि किस तरह से आप भी जो है वो अपनी वॉइस चेंज कर सकते हैं। पर दोस्तों ये है वो वॉइस चेंजर ऐप जिसके बारे में सबसे ज़्यादा लोगों ने जो है वो मुझसे पूछा है। सो फाइनली मैं इस वॉइस चेंजर के अंदर जो है वो अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करने वाला हूँ। काफ़ी सारे जो इफेक्ट्स हैं इसके वो भी मैं आप सभी को सुनाऊंगा और फिर मैं बताऊंगा कि आखिर इसके जो वॉइस सैम्पल्स हैं जो मैं इसमें रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वो चेंज करने के बाद जो है मोनेटाइज हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं।
तो सबसे पहले अगर आपको इसमें अपनी वॉइस रिकॉर्ड करनी है तो यहाँ ऊपर की तरफ जो माइक्रोफोन का आपको आइकन दिख रहा है आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही इसमें टैप करूँगा, अब भी जो कुछ भी मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ अब वो सब कुछ जो है वो इसके अंदर रिकॉर्ड हो रहा है। सो अगर आप भी अपनी यूट्यूब वीडियोज़ के लिए कोई भी स्क्रिप्ट बनाना चाहते हैं या किसी यूट्यूब वीडियो को वॉइस ओवर करना चाहते हैं और आप अपनी ओरिजिनल वॉइस में उसे जो है वो वॉइस ओवर नहीं करना चाहते, तो यहाँ से जो है वो आप उसकी वॉइस को चेंज कर सकते हैं। जब आपको सिंपली इसकी रिकॉर्डिंग को रोकना है तो आप यहाँ पे टैप कर दें तो ये सिंपली स्टॉप हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपने जो भी अभी वॉइस रिकॉर्ड की है यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। आप
अब भी जो कुछ भी मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ अब वो सब कुछ जो है वो इसके अंदर रिकॉर्ड हो रहा है। सो अगर आप भी अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए।
इनमें से किसी भी ऑप्शन से जो है वो अपनी वॉइस को चेंज कर सकते हैं। जैसे जो है वो आप साइड में ओके करके आप जो है वो इसको इस तरह से सेव कर सकते हैं और इस तरह से ये आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगी। लेकिन याद रखें दोस्तों, जैसा कि भी मैंने भी पहले ही कहा कि इसमें से काफ़ी सारे इफेक्ट्स ऐसे हैं जिनमें अगर आप अपनी वॉइस को चेंज करते हैं तो आपकी वॉइस जो है वो क्लियरली समझ में आती है, बस वो जो वो जो है वो थोड़ी चेंज हो जाती है। तो आप उन इफेक्ट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। बट इसमें मैंने देखा है कि कुछ इफेक्ट्स ऐसे भी हैं जो कि आपकी वॉइस को इतना ज़्यादा मॉडिफिकेट कर देते हैं या उसकी पिच को इतना ज़्यादा चेंज कर देते हैं कि आपकी, आपकी जो वॉइस है उसकी एग्जैक्टली रियल वर्ड्स ही नहीं पता चलते या फिर आप क्या बोलना चाह रहे हो वही नहीं पता चलता। या फिर वॉइस जो है वो आप चेंज कर सकते हैं, बट आप क्या बोल रहे हैं, किस वे में बोल रहे हैं, बोलने का आपका फ्लुएंट क्या है, वो चीज़ लोगों को समझ में आनी चाहिए। ये आपके चैनल के एंगेजमेंट के लिए भी अच्छा है और यूट्यूब के रूल्स के लिए भी अच्छा है और मोनेटाइजेशन के लिए भी अच्छा है। ठीक है, आगे आपको यहाँ पर जो थ्री डॉट दिख रहे हैं उन पर क्लिक करके आप सेव रिकॉर्डिंग पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर से जो है वो ये सेव हो जाएगी। सो आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।